Hello student, today we will read the new topic शरारती बंदर। शरारती बंदर, नोटी बंदर। बहुत समय पहले की बात है। Let start now. बहुत समय पहले की बात है, एक शहर में एक मंदिर का निर्माण कार्य चल रहा था। मंदिर में लकड़ी का बहुत काम था, इसलिए लकड़ी चीरने वाले ल, इसलिए लकड़ी चीरने वाले बहुत से मजदूर काम पर लगे हुए थे। दोपहर को सभी मजदूर सभी दोपहर को सभी मजदूर भोजन करने के लिए शहर जाते थे, इसलिए दोपहर को एक घंटे तक वहाँ कोई नहीं होता। चारों तरफ लकड़ी के लट्ठे पड़े हुए थे। एक दिन ऐसे ही सभी मजदूर खाना खाने के लिए काम छोड़कर चले गए। एक लट्ठा अधचिरा रह गया, जिसमें उन्होंने एक कीला फंसा दिया, जिससे कि दोबारा आरी घुसाने में आसानी रहे। उन मजदूरों के उन मजदूरों के जाने के बाद वहाँ कुछ बंदर उछल कूद करते हुए आ पहुँचे। उनमें से एक शरारती बंदर था, जिसका नाम चीकू था, जो कि बिना वजह चीज़ों से छेड़छाड़ करता रहता था। सभी बंदर तो पेड़ों पर चढ़कर फलों का स्वाद ले रहे थे, फलों का स्वाद ले रहे थे, पर आदत से मजबूर चीकू चीज़ों से छेड़छाड़ कर रहा था। अचानक से उसकी नज़र अचानक से उसकी नज़र एक अध चिरे लट्ठे पर पड़ी और बीच में बीच में अड़ाई गई, बीच में बीच में अड़ाई गई, बीच में अड़ाई गई एक कील को देखने लगा। में से बीच में अड़ाई गई कील को देखने लगा और सोचने लगा कि इस कीले को इस कीले को लट्ठे के बीच में से निकाल दिया जाए और सोचने लगा था कि इस कीले को लट्ठे के बीच में से निकाल दिया है तो क्या होगा। अब वह कीले को पकड़कर उसे बाहर निकालने की कोशिश करने लगा। उसके बहुत जोर लगाने पर उसके बहुत जोर लगाने पर कीला हिलने व खिसकने लगा। इस पर बंदर बहुत खुश हुआ और जोर जोर से और जोर जोर से खो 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 करता हुआ कीला सरकाने लग गया। जोर जोर से खो खो करता हुआ कीला सरकाने लगा। इस धींगा इस धींगा इस धींगा मस्ती के बीच बंदर की पूंछ दो पार्टों के बीच आ गई थी। इस धींगा मस्ती जब वह मस्ती कर रहा था तो उसी के बीच बंदर की पूंछ दो पार्टों के बीच में आ गई थी, जिसका उसे पता ही नहीं लगा। उसने उत्साहित होकर एक जोरदार झटका मारा और जैसे ही कीला बाहर खींचा, जैसे ही उसने कीले को बाहर खींचा, जैसे ही उसने कीले को बाहर खींचा, लट्ठे के दो चीरे भाग लट्ठे के दो चीरे एक चिरे भाग, लट्ठे के जो चिरे हुए भाग थे फटाक से क्लिप की तरह क्लिप की तरह क्या हो गए थे, जुड़ गए थे। उसकी पूंछ तो उसके बीच में आ गई थी और जैसे ही उसने क्या करा, एकदम से कीले को बाहर की तरफ खींचा, आ, लट्ठे के दो चिरे भाग फटाक से क्लिप की तरह जुड़े रह गए, जुड़े रह गए और बीच में फंस गई बंदर की पूंछ। वो तो जुड़ गए, चीरे थे जो उसने चीरे लगाए थे तो वो तो जुड़ गए क्योंकि उसने कील निकाल ली, और लेकिन बंदर की पूंछ क्या हुई, वहीं फंस गई। बंदर चिल्ला उठा, बंदर चिल्ला उठा। तभी मजदूर वहाँ लौटे, तभी मजदूर वहाँ लौटे। उन्हें देखते ही बंदर ने भागने के लिए जोर लगाया तो उसकी पूंछ टूट गई। जय उन्हें देखते ही बंदर ने भागने के लिए जैसे ही जोर लगाया तो उसकी पूंछ टूट गई। वह चीखता हुआ टूटी पूंछ लेकर भागा, वह चीखता हुआ टूटी पूंछ लेकर भागा। शिक्षा इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है, बिना सोचे समझे कोई काम ना करें। इस कहानी से हमें ये सोचे यह सीखने को मिलता है कि बिना सोचे समझे, बिना विचार किए हमें कोई काम ना करना चाहिए, कोई काम नहीं करना चाहिए। Thank you watching my video. Please like, share and subscribe.